हेलो नमस्कार साथियों मैं हर्बीर सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ओफिसियल में तो फ्रेंड्स जैसा अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक transfer certificate है transfer certificate का जो form है अभी आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे लेकिन इस transfer certificate form में कुछ ऐसी हरकत की गई है जो मतलब काफी विवाद जनक बन चुकी है और अभी इस पर काफी विवाद देखने को मिल रहे है तो अभी इसमें क्या है इसमें एक उपर लिखा हुआ है चात्र का नाम जाती साइत यदी हिंदु है या कोई मतलब अलग धर्म है अत्वा धर्म तो friends इसमें क्या है असमीता देवी और इसमें सीधे तोर पर जाती का नाम लिखा हुआ है जो की चमार यहां पे चमार सब्द का प्रियोग किया गया है तो इस पे क्या है इस पे काफी विबाद देखने को मिल रहे है और ये चीजे कहीं न कहीं जो transfer certificate form है इसमें ये चीजे मतलब खास्तोर पर गलत दिखाई दे रही है ये चीजे नहीं होनी चाहिए इसके बाद advocate असोग अगरवाल सर ने इस पर अपने विचार जाहिर किये है अपने विचार दिये हैं अभी आप देख सकते हैं उन्होंने क्या का है आज अश्मिता जिसने दंगा चरण सधारी लाल इंटर कॉलेज बुडवा फतेपुर से जो है दस्वी पास की है और दस्वी पास करने के बाद उसने वो फर्स क्लास आई है दस्वी में और वहां से ट्रास्फर सेट्रिकेट लेके देली में देली के स्कूल के अंदर उसने गैर्वी में दातला लिया है तो ये गंगा चरण सुधारी लाल इंटर कॉलेज ने उसको एक ये ट्रास्फर सेट्रिकेट इसु किया है जिस पर आप देखेंगे कि उसके नाम के साथ जो है चमार का शब्द जूज किया गया है और उसके उपर कॉलम में भी लिखावा है नेम आफ स्कॉलर विद कास्ट इफ हिंदू अदर्वाइस रिलीजन या तो ऐसा लगता है कि यह जो परफार्मा कॉलिज ने स्वाल किया है यह कोई बहुत पुराना परफार्मा हो सकता है लेकिन आपने इशू तो अभी किया है इसी महीने इशू किया है और इस तरिये का लिखना मुझे लगता है इस सर्टिफिकेट के उपर यह बहुत ही highly objectionable है क्योंकि यह एक तरीके से degrade करता है indignify करता है student को वो इस तरीके से जो है उसका human right जो dignity को बात करता है constitution हमारा right to dignity की बात करता है यह उसको सीधा violate करता है इस तरीके का इस्तवाल करना मुझे लगता है कि बहुत बड़ी मानसिक्ता की समस्या है कुछ लोगों के बीच में जो यह school चला रहे हैं college चला रहे हैं लेकिन वो यह नहीं समझते हैं कि इस तरीके की भाषा का इस्तवाल करना इस तरीके के शब्दों का इस्तवाल करना वो भी उसके भी अधिकार नहीं है कि इस तरीके से बच्चों को जो है डिग्रेट किया जाए उसका human right की evolution है मुझे लगता है कि उतरपरदेश की सरकार को immediately इसका cognizance लेना चाहिए और एक आदेश इशू करना चाहिए कि इस तरीके के entries जो है बच्चों के certificates में ना की जाए मुझे लगता है कि परधान मंत्री का दफ्तर भी इस बात का notice ले कि इस तरीके की entry जो है वो हमारे बच्चों की पढ़ाई के लिए जो है वो healthy नहीं है human right को violate करती है और इस पर तुरंत action even human right commission को भी इसका cognizance लेना चाहिए और तुरंत निर्देश issue करने चाहिए पुरे उत्तर परदेश के अंदर खास कर कि कोई भी educational institution certificates के उपर इस तरीके का कोई entry ना करे जिससे की जो है उसकी जो dignity है वो adversely effect हो तो मैं समझता हूँ कि उत्तर परदेश की सरकार National Human Rights Commission और प्राइम मिनिस्टर का दख्तर इस मामले को seriously लेगा और इसके उपर तुरंत कारवाई करेगा